इंडियन टीवी नियूज देश का तेजी से बढ़ता नियूज नेटफर्ग नमस्कार आप देख रहे हैं इंडियन टीवी नियूज आईए आपको ले चलते हैं आज की बड़ी खबर पर गर्बवती को समय पर नहीं किया गया था इलाज नवजात की हो गई थी मौत इलाज जूडी नर्स ने ली थी 500 रुपे की रश्वर्ट पना जले के सलेः प्रात्मिक स्वास्त केंद्र सलेहा थाना अंतर कर। ग्राम पीपरिया से प्रसफ कराने आई महिला के नवजात बच्ची की इलाज में देरी वेला परवाही होने की कारण मुत्यू हो गई गटना 16 एवम 17 सितंबर सलेहा प्रात्मिक स्वास्त केंदिग है प्रसव पिरिता के ससूर रमेश लोडी ने 27 सितंबर को जिरा कलेक्टर रे मुखे चिकित सा अधिकारी पन्ना से लिकत शिकायती आविदन दिया था आविदन में उलेग किया था के मैं अपनी बभू को प्रसव कराने से रहा अस्पेटाल में भर्ती कराने रात मी जिन बचिल आया था जहां अस्पेटाल का गेट बन था गंटो दरोज़ा क KART कराने के बाद गेट खोला गया शे बज़े नर्स आई और कहा कि बच्चा मर चुका है, सुबर साथ बज़े तक बहु को पलंग नहीं दिया गया, बर्ती करने के एमिज में 500 रुपे नर्स ने रिश्वत नी और डॉक्टर अजय जच्चा बच्चा को देखने नहीं आए, यदि आवे दक की बहु को समय पर स्वास से लाब दिया जाता है तो नवजाद के मुत्यू नहीं होती, नर्स के लापरवाही से नवजाद के मुत्यू हुए, करभवती महिला के ससुने स्टाफ नर्स के उपर कलेक्टर सीमो से कारवाही की मांग की है, नर्स के लगेंगें लेचे, लेटलेबर नर्स का नाम है, मम्ताकुसवाह, जब टेलेवरी ही तो बच्चर के हालत कैसी थी, वेटलेवरी की दौरान मरा है, कि देलेवरी की बाद मार, कौन सी नर्स डूट्व्धी पर थी और क्याला पर और इस तरह देश दुनिया की हर खबर को जानने के लिए देखते रहे इंडियन टीवी नियूस हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए धन्यवाद फिर मेलते हैं अगली खबर के दाद